Tata Motors की नई SUV Tata Harrier काफी लंबे समय से सुर्चों में बनी हुई है इसे इसी साल फरवरी 2018 में Auto Expo के दोरान H5X Concept के तौर पर पेश किया गया था और तभी से लेकर आस तक ये गाड़ी सुर्चों में बनी हुई है कमपनी ने 15 अक्टूबर से इसकी booking भी शुरू कर दी है और आप डिलर्शिप पर 30,000 रुपे देकर हैरियर की booking भी करा सकते है और आपको ये भी बता दे कि ये है booking राशी refundable भी होगी Tata Harrier को 5 और 7 सीटर के option में लॉंच किया जाएगा ये गाड़ी Omega platform पर based होगी ये है वही platform है जिस पे Land Rover Discovery जैसी दमदार गाणिया बनी है यानि सीधे तोर पर ये है कह सकते हैं कि Tata Harrier में Off-Roading की शमता हैं बहुत ही बहतरीन होगी Tata Harrier में All-New 2.0 L का CryoTech डीजल इंजन दिया जाएगा जो कि कमपनी द्वारा Best in Diesel Technology बताई जा रही है और अगर Fact की बात करें तो सही में इस इंजन ने Performance और Refinement के Global Standards के खिलाब एक Benchmark सेट किया है ये है इंजन भविश्य के B.A.6 Emission Standard को भी पूरा करेगा Tata Motors के मताबिक ये है इंजन ऑक्सिडाइजर के रूप में Liquid Hydrogen का उप्योग करता है जो वर्तमान फ्यूल की तिलना में बहुत कम परदूशन करता है Tata Harrier में ये हैं एंजन 140 BHP की पावर जनरेट करेगा अजबकि इसी के 7-seater वाले वर्जन में ये हैं एंजन 170 BHP की पावर जनरेट करेगा इंजन को 6-speed manual gearbox से लेस किया गया है और आप्शन के रूप में 6-speed automatic gearbox भी दिया जा सकता है कमपनी के flagship model होने के नाते Tata Harrier में premium cabin के साथ multiple features दिये जाएंगे जिसमें touch screen infotainment system के साथ Harman Kardon audio system भी शामिल होगा नई Tata Harrier को 2019 के शुरुआत में launch किया जाएगा और इसकी अनुमानी कीमत 12 लाख रूपिय से शुरू हो सकती है